Welcome to my YouTube channel. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन। इसमें हम बात करेंगे जीन थेरेपी। नाम से पता चला जीन थेरेपी मींस जब कोई भी जीन हमारी बॉडी में डिफेक्टेड हो जाती हैं या एबसेंट रहती हैं, प्रेजेंट नहीं रहती है, तो उसको या फिर कोई भी जीन ख़राब हो गई उसको करेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, कोई और जीन उस बॉडी के अंदर, अपनी बॉडी के अंदर या किसी भी एनिमल या प्लांट की बॉडी के अंदर या ह्यूमन बीइंग की बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कराते हैं, उसे क्या बोलते हैं, उसे कहते हैं gene therapy. The gene therapy is a collection of method that allow the correction of the gene defect that has been. अब कोई भी जीन हमारी बॉडी में जब ख़राब हो जाती है उसको करेक्ट करने के लिए जब कोई भी हम जीन इंट्रोड्यूस कराते हैं अपनी बॉडी के अंदर, उसे क्या बोलते हैं, उसे कहते हैं जीन थेरेपी। और इसको डायग्नोसिस किया जाता है किसके अंदर, किसी भी चाइल्ड के अंदर या फिर एम्ब्रियो के अंदर। The first clinical gene therapy was given in 1990। सबसे पहले जीन थेरेपी का यूज़ कब किया गया था, 1990 में किया गया था, to a 4 year old girl with a adenosine deaminase deficiency. एक 4 साल की बच्ची थी, 1990 में ये एक्सपेरिमेंट किया गया था जीन थेरेपी का सबसे पहली बार एक 4 साल की बच्ची के ऊपर। उसकी बॉडी के अंदर एडेनोसिन डीअमाइनेज डिफिशिएंसी थी, मींस एडीए एंजाइम उस गर्ल की बॉडी के अंदर नहीं प्रेजेंट था। और ये एंजाइम, ये जो एंजाइम है, ये रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होता है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है इम्यून सिस्टम के लिए। किसके लिए? इम्यून सिस्टम के लिए। हमारी बॉडी के इम्यूनिटी को क्या करता है, इंक्रीज करता है। जब ये एंजाइम नहीं प्रेजेंट था उस लड़की के अंदर तो वो बच्ची क्या थी, बहुत ज़्यादा वीक थी, उसको कोई भी टच नहीं कर सकता। अगर उसको कोई भी नॉर्मल पर्सन के कांटेक्ट में वो बच्ची आ जाए तो उसकी डेथ भी हो सकती। तो ये एंजाइम उस बच्ची की बॉडी में क्या था, एब्सेंट था, ठीक है। उसके बाद this enzyme is responsible for immune system of through the function. In some children ADA deficiency. अब इस ये जो एंजाइम उस बच्ची के अंदर डिफेक्ट था, नहीं प्रेजेंट था, इस एंजाइम को क्या किया गया था, उसकी बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कराया गया था। जब उस बच्ची की बॉडी के अंदर ये एंजाइम इंट्रोड्यूस कराया गया तब वो बच्ची पूरी तरीके से क्या हो गई, जैसे नॉर्मल पर्सन होते उन्हीं की तरह ये बच्ची हो गई थी। तो किस ईयर में यूज़ किया गया था, सबसे पहले 1990 में यूज़ किया गया था, और किसके ऊपर, एक 4 साल की बच्ची के ऊपर। In some children ADA deficiency can be cured by bone marrow. कुछ चिल्ड्रन में एडीए की डिफिशियंसी अगर हो गई तो इस एडीए एंजाइम को जो है इंट्रोड्यूस कराया जाता है किसके अंदर, बोन मैरो के अंदर। बोन मैरो क्या होता है, बोन मैरो हमारी बॉडी का एक ऐसा पार्ट होता है जहाँ पे जितनी भी ब्लड होती हैं, जैसे ब्लड की सेल्स आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, प्लेटलेट्स हो गया, ये सब चीज़ का फॉर्मेशन इसी बोन मैरो के अंदर होता है। किसके अंदर होता है, इसी बोन मैरो के अंदर होता है, ठीक है। तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके अंदर अगर एडीए की डिफिशियंसी हो जाती है तो उनको क्योर किया जाता है, इस एंजाइम को ट्रांसफ़र किया जाता है किसके अंदर, बोन मैरो के अंदर। किसके अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है, बोन मैरो के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है।
But it is a permanent. अगर हमको परमानेंट के लिए पूरी तरीके से मीन्स बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो, पूर्ण रूप से हमें जो है इसका क्या करना, परमानेंट इलाज करना है, ट्रीटमेंट करना है, तो हम क्या करेंगे, इस एंजाइम को इंट्रोड्यूस कराएंगे। किसके अंदर इंट्रोड्यूस कराएंगे? At a early embryonic stage, it could be a permanent cure. Early embryonic stage, early embryonic stage का मतलब होता है जिस समय बेबी का डेवलपमेंट हो रहा है, अगर उस समय हमें पता चल जाए कि उस बच्चे के अंदर या उस बच्ची के अंदर एडीए एंजाइम की डिफिशियंसी है, तो हम क्या करेंगे, उस एंजाइम को उसी समय एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस करा देंगे, तब वो क्या होगा, उसके लिए परमानेंट क्योरेबल होगा। अगर हम बोन मैरो के अंदर इंट्रोड्यूस करा रहे हैं तो वो परमानेंट क्योरेबल नहीं है। बट अगर हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस करा रहे हैं कौन से एंजाइम को, ADA enzyme, adenosine deaminase enzyme को अगर हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस करा रहे हैं तो वो क्या होगा, परमानेंट के लिए क्योर होगा। बट अगर उसे हम बोन मैरो के अंदर इंट्रोड्यूस करा रहे हैं तो वो परमानेंट के लिए क्योरेबल नहीं होगा। तो जीन थेरेपी होता क्या है, जीन थेरेपी का मतलब जब हमारी बॉडी के अंदर कोई भी जीन जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं वो डिफेक्ट हो जाए, उनको करेक्ट करने के लिए कोई उसी की जगह पे जीन को इंट्रोड्यूस कराया जाता है या उस एंजाइम को इंट्रोड्यूस कराया जाता है, उसी को क्या कहते हैं, उसे कहते हैं जीन थेरेपी। ये कब जीन थेरेपी सबसे पहले कब हुआ था, 1990 में एक 4 साल की बच्ची के अंदर एडीए एंजाइम की डिफिशियंसी थी। तो कभी-कभी क्या किया था, ये एंजाइम क्या होता है, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इम्यून सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कुछ बच्चों में क्या किया था, इस एंजाइम को इंट्रोड्यूस कराया जाता है इन अ।